हरी द्वार लोगसभा सीट से भाजपा प्रत्याशी पूर्व मुख्यमंत्री ट्रिवेंद्र सिंग रावत का कहना है कि मैदान में हमारे आसपास भी कोई नहीं है कहना है कि मुख्यमंत्री धामी के कारिकाल में कराय कामों का फायदा मिलेगा और किसानों का पूरा समर्थन है हरिद्वार लोगसभा सीट से भाजपा प्रत्याशी पूर्व मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंग रावत ने आगे कहा कि चुनाव मैदान में भाजपा के आसपास कोई नजर नहीं आ रहा है उन्होंने चुनाव का माहौल भाजपा के पक्ष में होने का दावा किया उन्होंने कहा कि मुस्लिम समाज के लोग भी भाजपा को वोट करेंगे त्रिवेंद्र का मानना है कि मुख्यमंत्री कारिकाल में कराय कारियों का उन्हें चुनाव में बरा फाइदा मिलने चारा है जिवेंदर सिंग रावत ने आगे कहा कि सामाजिंग और जातिय समीकरन है, सभी वर्गों के नेता और संगठन के लोग बड़ी संख्या में हमारे साथ है भाजपा का सभी वर्गों में बराबर प्रभाव हैं, हमारे नेता प्रधान मंत्री नरिंद मोडी का आवाहन है कि सबका साथ, सबका विकास ये हमारे पक्ष में है सभी वर्ग हमें सयोग कर रहे हैं, उमीद है कि मुस्लिम समाज भी इस बार भाजपा के साथ आना चाहता है, उसे लगता है कि दूसरे को मत दान कर वोट खराब कर रहे हैं और इसलिए चुनाओ जो है एक नए तरहे का इस बार के चुनाओ में जोस है लोगों में, निया उत्सा है, जो करंट 2014 में मुझे देखने को मिला था, उसी तरह का करंट इस बार आम मत दाताने है, तो निश्चित रूप से चुनाओ बहुत ही इंट्रेस्टिंग हो गया है